सब्सक्राइब करें मेरी चैनल यूमी आन यूट्यूब को और यहीं पर जो बेल का आइकन है इसे जरूर प्रेस करें ताकि मेरे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और यहीं पर आप मेरे दूसरे चैनल का लोगो देख सकते हैं दिव्या व्लोक्स आप इसको भी यहीं से सब्सक्राइब कर सकते हैं हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो माई चैनल यूमी ओन यूट्यूब मैं हूँ आपकी होस्टर दोस्टिव्या तो आज हम लोग बनाएंगे ओमलेट लेकिन इसमें कोई अंडा यूज नहीं हुआ है जी हाँ यह बिलकुल एगलेस ओमलेट है और बिलकुल ही रियल वाले ओ कृटा फट बन जाता है और बहुत ही यम्मी और टेस्टी लगता है तो आप इसे जरूर ट्राइ करियेगा बच्चों को भी भहाट पसंद आयेगा अगर आपने कभी आमलेट टेस्ट किया है तो आप इसे मैच करिएगा उसके टेस्ट से बिलकुल वैसा ही लगता है और ब मैदा लिया है मैंने और बेकिंग पाउडर एक वन टी स्पून और नमक स्वात के हिसाब से या फिर एक छोटे चम्मच के बरावर लेंगे और साथ में जो ओमलेट फगरे में जो सब्जियां पढ़ती है जनरली यही पढ़ती है टमाटर प्याज हरी मिर्च धनिया अगर आप और ज्यादा यूज़ करना चाहते हैं तो शिमला मिर्च यूज़ कर सकते हैं तो एक बड़ा सा बोल लिया है मैंने और उसमें हम सारी ची यह डाला है और फिर नमक डाला है बेकिंग पाउडर आप जरूर यूज़ करें इससे जो ओमलेट का टेक्सचर है बहुत अच्छा आता है और यहां पे मैंने यूज़ किया है वन फोर्थ टीस्पून के बराबर काली मिर्च आप इसकी जगह या काला नमक भी यूज़ कर सकते हैं या फिर चाट मसाला भी आप यूज़ कर सकते हैं स्वाद बढ़ाने के लिए तो अब इसमें जो ट्रिक है वो यह है कि इसमें एक एक धेर सारा पानी ना डाल दें पिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके हम पानी डालेंगे और उसे पहले इस तरीके से पेस्ट जाएंगे काढ़ा सा बैटर बना लेंगे उसके बाद हम इसमें फिर धीरे धीरे पानी डालते जाएंगे और गान दाले और पतली कंसिस्टेंसी का हम बैटर बना लेंगे देखिए मुझे अभी भी अपना अजहा नहीं मिली है sourd फोड़ी पतली मुझे लग fist पानी है और नमक करने यह लग23 है पेइस्ट उडर्य का नमक दूड़ा आला है और यह Éसी थी का समें आप ठरोड़ की लिए ऑनिए इसी ही निए फेटर मैंने साल है तो नेक्स जो प्रोसेस है हम पैन चड़ाएंगे जिसमें हमें बनाना है ओमलेट और उसमें हम बटर या ओयल डालेंगे तो मैंने दोनों चीज यूज की है आप चाहे तो केवल बटर में बनाईए या फिर केवल ओयल में बनाईए तो हम थोड़ा आची कौंडिटी और उसके बाद हम जो वेजिटेवल है हम इसमें डाल देंगे थोड़ि सी मैंने चार खाश्यू चीज़ों को मिला लिया है और ंसको इस तरीके से ओ्र इस से नदा और नहीं करने है और जो बेटर है कि हम तो डाल देंगे और बिल्कुल धीमी आज पर इसे हम पकने देंगे तो एक तो वो तरीका है दूसरा ये है कि हम बैटर में के उपर से हम स्प्रिंकल करें इन सबजियों को या बैटर में मिला के तो आप कोई भी तरीका अपना सकते हैं इस तरीके से ज़्यादा अच्छा लगेगा उपर से टमाटर प्याज और धनिया पती ये सब दीखा करेंगी तो अच्छी लगेंगी और ये बिल्कुल आप इसको इत्मिनान से छोड़ दें बिल्कुल जब तक कि ये पफी ना हो जाए अच्छे से इसमें एक टेक्स्चर ना आ जाए ओमलेट वाला आप ध्यान रखें आपको पूरे प्रोसेस में आज का बहुत ख्याल रखना है फ्लेम का धीमा ही रखें उसे और धीरे धीरे ये बिल्कुल पकेगा तो एक अच्छा सा टेक्स्चर आएगा और देखिए इसने बिल्कुल पैन को छोड़ दिया है और ये मैंने पलट दिया तो आप देख पा रहे हैं कि कितना अच्छा सा इसका आया है कलर आप देख रहे हैं तो ये तो नीचे का हो गया और उपर के लिए आप बहुत ज़्यादा ना सेकें जैसा आप ओमलेट बनाने के लिए करते हैं तो ये फटा फट ओमलेट बन गया और मैंने इसे सर्फ भी कर दिया है तो आप इसका मज़ा लें एक बार जरूर ट्राइ करें अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा तो अगर आपको अच्छी लगी हो रेसिपी तो लाइक ज़रूर करिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे आप चाहें तो मुझे इंस्टा पे भी फालो कर सकते है जिसका लिंक यहां पे फ्लैश हो रहा है तो मैं मिलती हूँ आप से अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ तब तक कीफ वाचिंग मैं वीडियो थैंक यू सो मच पर वाचिंग बाबाई टेक केर लव यू